Entertainment जगत में ऐसे कई सारे अभीनेता हैं जो हमेशा अपनी पत्नियों की हर बात मानते हैं और उन्हें खुश रखने की पूरी कोशिश करते हैं जिसके चलते उन्हें कभी भी किसी तरह का मुश्किलों का सामना नहीं करना पड़ता है। अपनी बीवियों के मना करने के बाद चली जानते हैं के करके उन्हीं के बारे में नमबर वन आमिर खान इंडस्ट्री में मिस्टर पॉफेक्शनिस्ट कहे जाने वाले अभीनेता आमिर खान का नाम इसमें सबसे पहले आता है जिनसे इनकी पत्नी किरन राव बहुत प्यार कर थी कि अक्ट्रस फातिमा सना के साथ काम ना करे पर फिर भी इनोंने उनके मना करने के बाद भी धंगल फिल्म में फातिमा सना के साथ काम किया और इसी बज़ہ से आमिर और किरन का रिशता हमेशा हमेशा के लिए तूट गया जो एक आदर्श पत्नी के साथ साथ अपने बच्चों की भी बहुत अच्छी माँ है तबी तो उनकी हर गलतियों पर उन्हें रोकती टोकती है और हमेशा शारुक को भी यही कहती है कि वो अपने बच्चों की गलतियों पर परदा ना डाले लेकिन फिर भी शारुक अपनी वाइफ के खिलाफ जाकर अपने बेटे आरियन का साथ दे देते हैं और इसी वज़स से ही तो अपने पिता से छूट पाकर एक बार आरियन को जेल की हवा खानी पड़ गई थी बॉलिवूट के सुपरस्टार सनी देवल पर इनकी पतनी पूजा देवल तो अपनी जान छिड़कती हैं पर इन पर आँख बंद करके विश्वास करती हैं और फिर भी अभी नेता अपनी वाइफ की बात ना मानते हुए अपनी एक्स गर्फरेंड डिम्पल का पाडिया से शादी के बाद भी छिप छिपा कर बात करते हैं जिसके चलती है कई बार अपनी पतनी द्वारा पकड़े भी जा चुके हैं वालिवुट की लवी डवी कपल आज़े देवगन और काजोल के बारे में ये तो सब जानते हैं कि ये दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं तबी तो अज़े भी अपनी वाइफ की हर बात मानते हैं लेकिन फिर भी अज़े अपनी पतनी काजोल की एक बात कभी नहीं मानते हैं आपको बता दे काजोल चाहती हैं कि आजए सल्मान खान से दूरियां बना लें पर फिर भी आजए उनकी बात को कभी नहीं मानते हैं और उनके टच में ही रहते हैं और उनसे जदा बात ना करें पर फिर भी सल्मान उनकी बात नहीं मानते हैं तबी तो कई बार इस वज़े से सल्मान खुद मुश्किल में पढ़ जाते हैं तो दोस्तों क्या इन अभी नेताओं को अपनी पत्नियों के साथ ऐसा करना चाहिए था आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इसी तरह की तमाम वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें